देखो भैया कितना ड्राइवरी पे कितना गरीबी आ गया बेचारे पे, एक पैसा झांट नहीं बच रहा है। देखो किसी को diesel नहीं मिल रहा है, सारे ड्राइवर बैठे हैं और देखो गाड़ियां खड़ी हैं, ड्राइवर आ रहे, पूरे रोड जाम कर रखा है। फौजी साहब बोल रहे हैं भैया सैलरी से diesel कट होगा और ना तो पंप पे खड़ी कर दो। तो भैया खड़ी हैं, अपने ड्राइवर भेजो, गाड़ी हैंड ओवर कराएं और हमारा लाइसेंस और हमारी सैलरी भिजवा दो, हम घर निकले। साला चार दिन में चक्कर लग रहा है, पंद्रह सौ रुपये दे रहे हो, उसमें क्या ड्राइवर उखाड़ेगा।
दोस्तों, एक साथ कई ड्राइवरों ने एक पेट्रोल पंप पर पंचायत ही कर डाली। देख सकते हैं स्क्रीन पर किस तरह से ये सभी बैठे हुए हैं, पंचायत हो रही है, एक दूसरे से सलाह मशवरा हो रहा है। यहाँ पर अपनी समस्या अपने मालिक तक पहुंचाने की गुहार लग रही है। क्या हुआ ऐसा कि ये सब इकट्ठे हुए हैं, क्यों इस तरह बैठे हैं, क्यों इन्होंने बगावत कर दी है, जानेंगे आज के प्रोग्राम लॉरी में। नमस्कार, TRANSPORT TV में आपका स्वागत है। मैं हूं असलम कुरैशी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लॉरी। सबसे पहले सुनिए ड्राइवर की क्या गुहार है, क्या पुकार है।
ये भैया देखो ये पोजीशन है गाड़ी की, देखो ड्राइवर पंप मार रहा है। स्टार्ट करिए छोटू, स्टार्ट करो। देखो स्टार्ट नहीं हो रही भैया। अब हम क्या करें, घर बेच के लाएं इसका क्या अपना बेच दें। भैया ड्राइवरों की पंचायत चल रही है, देखो
ड्राइवर मत मार रहा है कि सबकी,
देखो किसी को diesel नहीं मिल रहा है, सारे ड्राइवर बैठे हैं
एक ही ड्राइवर वो मार रहा है, मतलब ये।
और देखो गाड़ियां खड़ी हैं, ड्राइवर आ रहे, पूरे रोड जाम कर रखा है। फौजी साहब बोल रहे हैं भैया सैलरी से diesel कट होगा और ना तो पंप पे खड़ी कर दो। तो भैया खड़ी हैं, अपने ड्राइवर भेजो, गाड़ी हैंड ओवर कराएं और हमारा लाइसेंस और हमारी सैलरी भिजवा दो, हम घर निकले। उसे दे के ही भेजें, गाड़ी अपनी ले लो भैया, हमें कोई वो नहीं है। देखो भैया कितना ड्राइवरी पे कितना गरीबी आ गया बेचारे पे, एक पैसा झांट नहीं बच रहा है। तुम कह रहे हो पैसा बच रहा है, पैसा बच रहा है, साला चार दिन में चक्कर लग रहा है, पंद्रह सौ रुपये दे रहे हो, उसमें क्या ड्राइवर उखाड़ेगा। तीन दिन रोटी खाए हो गए।
सुन लिया आपने ड्राइवर ने क्या क्या कहा, किस तरह परेशान नजर आ रहे हैं। दरअसल हुआ ये कि यहां पर एक कंपनी में कुछ ड्राइवर लगे हुए हैं जो रेगुलर अपनी गाड़ी लेकर आते जाते रहते हैं। बहादुरगढ़ हरियाणा की एक कंपनी में ये सभी लगे हैं। इनका कहना यह है कि कंपनी वाले इन्हें diesel भरवा के देते हैं, लेकिन एक साइड का ही डेढ़ सौ किलोमीटर पड़ता है और डेढ़ सौ किलोमीटर आना यानी कि तीन सौ किलोमीटर, और इनको दिया जाता है मात्र अस्सी लीटर diesel. जिसके बाद इनका कहना है कि आखिर ऐसे में कितनी एवरेज हम निकालें कि पैसे भी बच जाएं। अब इनको ये असंभव लग रहा था कि यहाँ पर कैसे पैसे बचे, कैसे एवरेज निकालें, क्योंकि गाड़ी इतनी एवरेज तो दे नहीं रही। इस वजह से इन्होंने अपने कंपनी वालों से गुहार लगाई कि भैया एवरेज नहीं मिल रही है, ऐसे में diesel थोड़ा सा बढ़ाया जाए।
लेकिन इनकी सुनवाई नहीं हुई। आखिरकार जब ये लोड लेकर निकले, अपने डेस्टिनेशन पर पहुंचे ही नहीं, उससे पहले diesel खत्म हो गया, तो एक पेट्रोल पंप पर इस तरह से जमावड़ा लग गया। सोनू है जिन्होंने हम तक ये वीडियो पहुंचाई है, उन्होंने बताया कि यहां पर आठ से दस ड्राइवर इसी तरह परेशान बैठे हैं और सभी ने एक साथ ये मन बनाया कि नहीं, अब इस कंपनी में गुजारा नहीं है, अब ये कंपनी छोड़नी होगी क्योंकि मालिक तो मान ही नहीं रहा। इन्होंने जब कहा कि भैया इस तरह की समस्या आ रही है, तो इन्होंने कहा ठीक है आप बैठिए, हम अपना ड्राइवर लेकर आ रहे हैं, आपका हिसाब किताब कर देंगे, आप वहां से चले जाइएगा। मथुरा में एक पेट्रोल पंप के पास ये सभी बैठे हुए थे, गाड़ियां आप देख सकते हैं लाइन से लगी हुई हैं। बजाय कि इनकी समस्या का समाधान करने के, सोनू ने बताया कि मुनीम जी आए, वहीं पर ऑन the spot इनका हिसाब किताब किया गया और इनको वहां से जाने के लिए कह दिया गया। इनके मुताबिक वो अपने साथ ड्राइवर भी ले आए थे। सोच सकते हैं एक साथ आठ या दस ड्राइवर निकल गए। अब जब हमने कारण पूछा कि कुछ सलाह मशवरा करते, कोई बीच की बात निकालते, इस तरह कंपनी छोड़ने का या काम छोड़ने का क्या मतलब, तो उन्होंने जो बताया वो वाकई में दर्दनाक था। उनका कहना है कि आजकल ये समस्या सिर्फ इस वजह से हो रही है कि सभी ड्राइवर एकजुट हैं नहीं, कोई भी औने पौने दाम पर काम कर लेता है, जिसकी वजह से इनको मन चाहा या तयशुदा भाड़ा या तनख्वाह नहीं मिलती। इसलिए जब कम दाम पे कोई मिल जाता है तो ऐसे ड्राइवरों को निकाल दिया जाता है, उनकी सुनवाई नहीं होती। इस समस्या से दो चार इन ड्राइवरों को होना पड़ रहा है और कहीं ना कहीं ये समस्या तो है कि औने पौने दाम पर काम कर लेना, निर्धारित भाड़ा या तनख्वाह ना मिलना, ये समस्या निरंतर ड्राइवरों में बनी हुई है। सोनू ने बताया कि इसके लिए सभी ड्राइवरों को एकजुट होना पड़ेगा, तभी इस समस्या का हल होगा। इस वीडियो को देखकर आपके क्या विचार हैं कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक और ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। TRANSPORT TV देखने के लिए धन्यवाद।
दोस्तों, गाड़ी का बीमा करवाने के लिए आपको एक गली में दो एजेंट मिल जाएंगे, लेकिन बात होती है सही पॉलिसी और सही प्रीमियम की। TRANSPORT TV पर हमें हर रोज ढेरों ऐसे केस मिलते हैं जहां पर एक एजेंट ने सस्ती पॉलिसी के नाम पर गाड़ी मालिक के साथ फ्रॉड किया है, लेकिन इसके बारे में पता चलता है क्लेम के समय, और अगर क्लेम की नौबत ना आए तो पता भी नहीं चलता। इसीलिए दोस्तों TRANSPORT TV लाया है ट्रांसपोर्ट मॉल, जो गाड़ियों का बीमा करवाने के लिए सबसे सही जगह है। तो बीमा के लिए व्हाट्सएप करें अपनी गाड़ियों के नंबर नब्बे आठ सौ इकतीस नब्बे आठ सौ इकतीस पर। आप भरोसा कर सकते हैं हम पर।